हेलो एव्रिवान सब कैसे हैं उन्मी द्रक्तियों सब ठीकी होंगे आशाकोडी आपनारा शौबाई खूब खूब भालवाजें एकुन बिकेल शारे चाथते बाजे चुलून घोड़े जाई आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी वो ग्लोबल विलेज से क्या-क्या लाई थी तो ये पाकिस्तन पैविलियन से खड़ी थी बहुत ही पसंद आई मुझे इसलिए ये हैंट क्राफ्टेट है रोज उड़ से बनाया हुआ चीज है जेकोनों हाते बानानों जीनिशामा भि कि शुंदो देखते कि शुंदो कॉंसेप्टा भिशुन पचंदो होए गालो ताई एटा खिने फेल्लाम मेरकुन तीम्टे खापें मियेची सेंगेल खापेरो छीलो दूटो खापेरो छीलो आर एक्टा पीरामिट एटा इजित प्राविलियन थेके ना होएचे ता ओर प बसंदे ये मार्बेल की बनी होई एक काफी भाडी है येही दो चीज इंपोर्टेंट नी हूँ और ग्रामरा मेरा कोडी मेला थिकेचे रम तुक्ताक जिनिश्की नी एई शब तुक्ताक जिनिश्की नेची ओई एक्टा हाते पोरर बेंड आर एक्टा आं थी चोलुन एक्टा बातीके मोशला गोलो मिक्स कोरेनेगो एटा हुच्छ धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, आनियनेब लंकार गुडो, आमचूर पाउडर और गोडुम मोशलार गुडो निये एक्टा बातीके मिशीये निच्छी, आशोलीकी बानाबो बोलुन तो शिंगारा, फूलकोपी शिंगारा, अधिक्तु होलुद गुडो दिलाम, दिते भूले दिये चिलाम पो एक दिन आगे आपनारे लिस्ट चोई देखेजें, आमें फूलकोपी शिंगारा बान्या छिला, शेई भ्लोक ताई, मने शेई रेसिपी ताई, आज के शेयर कोच ये आपना देश्याथ है, तो थोड़ासा सर्चो तेल में गोबी को धग धग के तल लूंगी, और ये जारा में थोड़ासा गोबी डाल के समुसा खान में बहुती मज़ा आता है, थोड़ासा नमक डाल रेन्यों, बेंगोली रेसिपी है, बने फूलकोपी शिंगारा बांगाली दे रख्टा शित कले बिशेश आकोश्ण, चाहिए होग, आमें एक तो आदा आर काचलों का, ए यह बर आलू बुलो दिये देगे, शितने लों कामर काचलो ना, उपकी चीलो, जाहिए हो, इबर आलू बुलो के दिये, हस्पर आस्पर आलू तकर अलपो अलपो कोड़े खेचने देगे, हर बार विंटर में यह एक बार तो बनाती हूं, इस बर बनाना नहीं हुआ, इस अच्छा नमक डाल रही हूं, तो अभी भी बाहर थोड़ी बहुत थंट की मौसम है, तो सोची अभी बना लो, इसके बाद अच्छा ना लगे, इसमें वो कुटा हूँ अच्छा और हरी मिर्श डाल रही हूं, डाल के अच्छे से मिक्स कर लोंगी, वैसे मैं अभी पानी डालोंगी, पानी डाल के इस आलू को थोड़ा सा सीजने के लिए छोड़ दूंगी, आज इविनिंग में एक्च्छेली दो गेस्क भी आएंगे, तो सोची चलो, समोसा ही बना लेते हैं, तो पानी देके थोड़ा सा धग देती हूं, अभी भी आलू सीजी में है, थ शेद्टो होले, तार पर धेजे राका फूलकोपी गुलो मीशिये देबो, एजे मोटा मोटी आलू गुलो होये गाचे, एबान नून दियर भेगेची लाम फूलकोपीता, जार तेक्टु मीशिये निये ध्या धाका दिये रागबो, कोयक मिनित, जार स्टाफिंग टा अधे रेडी होये गालो, वे शुन्दोर होये चे किन्तु खुख शुन्दोर गौंधो वे रच्छे, एब मुध्धे एक तुखा रेडी ची बीतनों, काला नमक और थोड़ी सी काली मेर्च गोल मोरीज देबो, आर एक तुख कसोरी मेर्थी, दिये भालकोडे नारिये चर चलिए इसको अब एक बर्तन में निकाल देते हैं, एक्चुली यहां कलर समझ में नहीं आ रही है, यूँकि यह पहले निकाल देती हूं, उसके बाद बैक कैमेरा से दिखाती हूं, यह देखूं, फूफ शुन्दोर कालार हो एच्छे बंग देखते हो शुन्दोर हो एच यहां जिखे देखे चीजाने, घेते हो भालो हो एचे, जाइ होक एक्टू मॉयदा मेखे नेच्छे, एक्टू बेशी कोरे मॉयण दीएचे, एच ऐई धाबे, आर एक्टू धेकालो जीरे आद जोवान दीएची, जल दीए मेखे कुछ ने जनो लेखे देखे, एई पोटेंट एबंग फूबी भालो लागा राक्ता काज आमारी शिंगारा स्टाफिंग भोरे फोल्डिंग ट्या कोटते भीशन धालो लागे फूब भालो पाड़ी ना इन तो भीशन भालो लागे कोटते अर घर में जब समोसा बनेगा तो कोई एक नहीं खाएगा सबी कोई तीम चार ले लेंगे तो इसलिए थोड़ा ज्यादा भी बना रहेंगे और क्योंकि गेस्ट आएंगे तो ज्यादा बनाना ही परेगा तो एसे मैं एक ओघल शेत में बेन ले रहेंगे तो इसको बीच से कट लागा लूंगी शोटो बैलाए माके रखम शिंगारा कोत्ते देखताम तोखन आमी फोल्ट करार एक्ता दुटे चेश्टा हो कोड़ेची फिन्तु पोनो दिमों होई नूंटो एक्खन मोटामुटी शेप खुब एक्टा भालो ना होलो पोल्ट कोत्ते पारी तोखन आप लोगो में से कोई हो जो घर में समुषा बनाके खाना पसंग करते हो अगर बनाते हो तो उनका रेसिपी मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजेगा यह एक्टा शिंगारा बेले स्टाफिंग कोडे फोल्ट कोरते के न्युक्त बेश शोमोय लाग जे आमार शोमोय लाग जे जाही हो दोकानी की तारा तारी कुड़े फाले ना उड़ा कोडिनिक तो बाजार दोकान और घौर्डगों चाने में बैट सुथा शाय रेसिपी व्लोग टे एडिट कोड़े आपलोड कोड़ के देधी होए जालो चली काफी टाइम हो चुकी है मुझे बहुत समय लग गया यह बनाते हुए अब जल्दी जल्दी बना लेते हैं कि अधिया चली सारे समोसे बन के तैयार हो गया है मतलब अब तलना बाकी है तो कडाई इसे तेल चरहें ज्यादा होट और यह नहीं तलूंगी थोड़ा मीडियम होट ओई तलूंगी धीरे थीरे तो भास्ते शमय लागवे शमय निये भास्ते होबे एई कास्ता आमार खुब एक्ता पौछंदेर काज में बने एक खुन शमय गयास विश्राम ने दाड़िये उल्टे पालते ताके भाज एकदम ही पौछंदेर काज किन्तु धोई जुनिये भास् काफी समय लगती है इसको अब दिरे दिरे फ्राइब कर रही हूं आज देखिए समोसे अब बाहर आ रही है इधर एक टीशू पेपर में मैं निकाल दे रही हूं समोसा और अभी चार समोसे और चोड़ूंगी तेल में तलने के लिए यूकि आप लोगों को दिखाती हूं स समोसा कितनी क्रिस्की बनी है कि मुझे एक्टुएली न समोसे ऐसे ही पसंद चू बाहर से थोड़ा सा कृस्का हो तो आप इसको सार्फ कर लेते हैं यहां दुकान में जो समोसे मिलते हैं उनका इस स्टफिंग होता है बहुत ही फीकी और साधी होती है कभी कभी समोसे भी नहीं होते हैं तो इसे लिए बीच बीच में बन करता है तो घर में बना लेते हैं कि अधर निक्तु भीने दाखाई भी तक क्यामन लागज़े शोले आज के थाने शेश कोड़ सी वीडियो तक वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कॉमिंट सब्सक्राइब आज के लिए यहीं तब मिलूंगी नेक्स लॉग में तब तक के लिए बाए बाए